Friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, अगर आपने आईटीआई डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से कर रखा है तो ये चैनल काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। एंड दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों, आज हम बात करेंगे distribution box के बारे में एंड सीलिंग रोज के बारे में। ये दो पॉइंट जो ऐसे हैं जो हर इंटरव्यू में क्वेश्चन किए जाते हैं, यानी जब भी आप इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू देने जाएंगे तो वहाँ पे क्या है, distribution box के बारे में और एक सीलिंग रोज के बारे में हमेशा पूछा जाता है। तो दोस्तों, ये कॉमन सा पॉइंट है, लेकिन इसका आंसर कैसे देना है आपको ये सभी को पता नहीं होता। तो दोस्तों, इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूं और बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, तो एंड तक जरूर बने रहें। दोस्तों, सपोज that हम जैसे हमारे घरों में बहुत ज़्यादा लोड आता है, सपोज that building हम बनाते हैं तो बिल्डिंग में क्या होता है, बहुत ज़्यादा लोड होता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, हमारे अनेक यानी अलग-अलग क्या है, पैरेलल सर्किट बना दिए बना दिए जाते हैं। हर बिल्डिंग के अलग-अलग पैरेलल सर्किट बना दिए जाते हैं या हर रूम के। तो उन रूम में क्या हो जाता है, प्रत्येक सर्किट के लिए अलग-अलग फ्यूज हम प्रयोग करेंगे। तो सभी फ्यूज को क्या करते हैं, एक बॉक्स के साथ स्थापित कर देते हैं, स्टैब्लिश कर देते हैं। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, distribution box कहते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सपोज that हमारे पास एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग सपोज that हमारी ये है। अब इस बिल्डिंग में क्या है, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बहुत सारे फ्लोर हैं, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड भी होगा। तो हर लोड के लिए क्या करते हैं, एक फ्यूज हम ले लेते हैं, यानी हर लोड के लिए क्या करेंगे, एक फ्यूज हम ले लेते हैं। तो हर लोड के लिए अगर फ्यूज हम उसके घर के बगल में लगाएंगे तो थोड़ा बहुत डिसअपेयरेंस लगेगा और अच्छा भी नहीं लगेगा। तो इस कंडीशन में क्या करते हैं, जितने भी हमारे फ्यूज होते हैं उनको लेके क्या करते हैं, एक बॉक्स के अंदर स्टेब्लिश कर देते हैं, स्थापित कर देते हैं, ताकि जो भी कंडीशन हो, फॉल्टी कंडीशन में केवल हमें इस बॉक्स के पास जाना पड़े। और जो हमारा फ्यूज, जैसे सपोज that over current के कारण फ्यूज हमारा जल गया, तो हमें बॉक्स ओपन करके यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं फ्यूज। तो दोस्तों, I hope कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका होगा। दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जैसे ऑन ऑफ करने के लिए सप्लाई है, तो यहाँ पे देखो ये बॉक्स ही है और इसके अंदर क्या है, मेन सप्लाई आ रही है और ये हमारे फ्यूज है। तो जब भी हम ऑन करेंगे तो ये ऑन ऑफ हो जाएगी हमारी सप्लाई इस हैंडल के थ्रू। तो ये होता है हमारा distribution box. तो आप I hope कि जब भी आप इंटरव्यू देने जाएंगे तो आसानी से इसका आंसर दे सकेंगे। दोस्तों, आज हम आज बात करने वाले हैं जैसे कि सीलिंग रोज। सीलिंग रोज के बारे में कई लोगों को पता नहीं है। दोस्तों, जब भी आप वायरिंग इंस्टॉलेशन करने जाते हैं, किसी भी घर में जाते हैं या किसी भी बिल्डिंग में, जब भी आप वायरिंग करने जाते हैं तो वहाँ पे क्या है, जो जिसका घर होता है वो बोलता है कि हमें सीलिंग रोज चाहिए। तो सीलिंग रोज हम एक तो इसलिए लगाते हैं ताकि हमारा जो घर है वो काफ़ी ब्यूटीफुल सुंदर दिखे और अपीयरेंस अच्छा रहे, तो इसलिए लगाते हैं ताकि हमारी जो वायर है इधर उधर से ना दिखे। तो इस वजह से हम सीलिंग रोज का यूज़ करते हैं। तो इसका यूज़ क्या होता है ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो इसका बाहरी का जो एक्सटर्नल आप देख रहे हैं कवर है, ये बाहर से ऐसा दिखता है और अंदर से ऐसा होता है। तो इसका क्या काम होता है दोस्तों, जैसे हमारे पास सीलिंग फ़ैन है, एक हमारे पास क्या है, फ़ैन है, और फ़ैन का हम कनेक्शन करते हैं। तो हमारे जैसे पास सीलिंग फ़ैन हो गया, ट्यूब लाइट हो गया, पेंडेंट होल्डर हो गया, इनको क्या करना है, सप्लाई प्रदान करने के लिए, सप्लाई देने के लिए क्या करते हैं हम, ये सीलिंग रोज का यूज करते हैं। तो I hope कि ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा दोस्तों। और ये जो सीलिंग रोज होते हैं दोस्तों, ये दो टाइप में आते हैं।
एक तो होता है टू प्लेट्स आता है और थ्री प्लेट्स आते हैं। तो थ्री प्लेट्स में क्या होता है, बहुत सारे पॉइंट्स को एक साथ कनेक्ट करने के लिए किया जाता है और ये जो दो पॉइंट वाले हैं वो एक इक्विपमेंट के लिए यूज किया जाता है। तो दोस्तों आई होप कि सीलिंग रोज का भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका होगा और आप इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में आसानी से आंसर दे सकेंगे। तो thank you friend for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर चैनल पर नए हैं।